नमस्कार दोस्तों, study for goals में आप सभी का स्वागत है, यदि आप competitive exams की त्यारी में जुड़े हैं तो हमारे चैनल को अवज से सब्सक्राइब करें It's me, Ranjit Kumar, you can follow me on Instagram and Twitter Friends, यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि यहां मिलेंगे आपको daily morning 5 a.m. को जारखन के बेहतरीन current affairs तो चलिए Friends, बिना देरी की हुए देखते हैं आज के महत्पुन current affairs 3 जुलाई 2020 यानि आज, आज का पहला प्रसन है Friends, जारखन के किस company के दवारा Corona Mobile Testing Lab त्यार किया गया अच्छा, mobile means movable एक ऐसा lab जो एक जगा से दूसरे जगा जा सकता है उप्सन है Friends, बेबको, रियाडा, बियाडा और टाटा तो Friends, मैं आपको बता दूँ इसका सही answer क्या है? बेबको बेबको के दवारा Corona Mobile Testing Lab त्यार किया गया चलिए आगे हम explanation देख लेते हैं तो Friends, आपको बता दूँ जारकंड में बढ़ते Corona संक्रमन और जाच की परकरिया को बढ़ाने के लिए आदित्यपूर ओदियोगिक छेत्र, बेबको, यानि भारत Engineering and Body Building Company ने Corona Mobile Testing Lab त्यार किया गया है तो आपको याद रखना है बेबको का फुल फॉर्म भी याद रखना है भारत Engineering and Body Building Company अगला Point of Friends इस Lab के माधियम से एक दिन में 400 से भी अधिक लोगों की जाच की जाएगी जिसका खर्स्च महज 1250 रुपय होगा तथा रिपोर्ट भी 20 मिनट के अंदर ही दे दी जाएगी अभी हाली में पातकाइंट बगएर प्राइविट कमपनी के द्वारा जो कुरोना टेस्ट किया जा रहा था वह 2400 रुपयों में टेस्ट किया जा रहा था जो जारखंड का न्यूनतम मुल्य था और उससे भी न्यूनतम मुल्य बारा सो पचास हा गया तो मैं पातकाइंट बगएर इस कमपनी के बारे में मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ ठीक है फ्रेंट चलिए आगे देखते हैं रियाडा था ओप्सन में तो चलिए at least हम रियाडा का फुल फॉर्म तो जान ही लेते हैं तो रियाडा ओप्सन में है तो रियाडा का फूल फॉर्म के फ्रेंट तो राची ओध्योगिक छेतर विकाश प्रादिकर और इसकी अस्थापना कब हुई थी तो 1973 में हुई थी और यह एक autonomous body है उस समय जारकन बिहार रिखी था और उसी दोरान इसका अस्थापना हुआ था दूसरा option था Friends, बियाड़ा, बियाड़ा का full form क्या है Friends, बोकारो ओद्योगी छेत्र विकास प्राधिकार यानि बोकारो इंडस्टियल डिवलप्मेंट ऑथोरिटी बोकारो इंडस्टियल डिवलप्मेंट ऑथोरिटी तिसरा जो option था Friends, चुब था Tata Steel तो चली जब Tata Steel का जि मैं आपको पीछले वीडियो में बोला था कि हाली में जहारखंड SAC, जहारखंड High Court एवं जहारखंड सरकार यह सभी exam point of view से active हो और active हो भी क्यों नहीं क्योंकि एक बहुत सब युवा वर्ग बेरुजगार हैं और इन्हें जॉब देना ही देना होगा और जॉब आप वेकंसी तो लाना ही होगा ताकि युवाओं का ध्यान वहां केंद्रित किया जा सके और हाली में आप सभी को पता है कि JPSC ने जो 326 विद्यार थी JPSC में सेलेक्ट हुए हैं उनको उन्हें certificate verification के लिए बुलाया यानि इससे यहां से निकलता है कि JPSC and JPSC active reference तो आप भी active हो जाईए और जम के तैयारी किजिए और ये तैयारी कैसे होगी तो आपको text वाली तैयारी, text book वाली तैयारी सबसे ज़्यादा करनी है यानि आपका जो JPSC सचवाले को example के तौर पे ले लेते हैं, JPSC सचवाले में जो 5 section से परसने पूछे जाते हैं, जो 120 परसने PT होते है तो आपको उस 5 section के separate books at least एक बार पूरा होना चाहिए और इस example के तौर पे कैसे समझेंगे कि आपका तैयारी पूरा है, तो इस example के तौर पे ऐसे समझेंगे कि अगर मैं अभी जिकर आया था रियाडा, अगर मैं रियाडा का जिकर करूँ तो आपको पता चलना चाहिए कि जारकन जीके के book में रियाडा कहां पे है, रियाडा के बारे में किस page पे knowledge दिया गया है, exact आपको page तो याद नहीं होना चाहिए लेकिन आपको यह पता होना चाहिए किस page के आसपास है, तब जाके आपको पता चलेगा कि आपका जो तैयारी है, वह सही है, यदि आप ऐसा नहीं कर पा रहे हैं, तो इधर उधर समय प्रवाद करना बंद कीजिए और तैयारी में जूट जाएए, चलिए फ्रेंट्स देखते हैं आज का दूसरा प्रसन, दूसरा प्रसन है हाली में मुख्यमंत्री हैमंत सोरे ने रेरा पोर्टल का online उदगाटन किया, इस पोर्टल चलिए थोड़े explanation में देख लेता हूँ, आगे बता दूँ फ्रेंट्स की हाली में मुख्यमंत्री हैमंत सोरे ने जारखन मंत्राले में भूसंपदा नियामक प्रादिकार जिसे रेरा कहते हैं कि पोर्टल का online उदगाटन किया, इस पोर्टल के जरिये से real estate से जूड़े प common wealth short story price 2020 दिया गया है, हाली में यानि कल ही हमारे मुख्यमंत्री स्री हेमन सोरेन जी ने इन्हें बदाई दिया और इनका तारिफ किया है, तो यह question तो very very important बताई से तो आप याद रखे, यह प्रसन एक्जाम में पूछा ही जाएगा, तो option देखते हैं friends, a plan that actually works, the great Indian tea and snacks, my life, my mission, we are displaced, we are displaced, तो यह चार option है, तो इसमें आपको बताना है कि कृति का पांडे ने, कृति का पांडे के दौरा कौन से book लिखा गया है, तो यदि आप हमारे channel को regular follow कर रहे हैं, तो असानी से इसका answer दे पाएंगे, क्योंकि मैं बहुत बार इसका answer repeat कर चुका हूँ, तो answer reference, the great Indian tea and snakes, इसके लावे एक और book है, a plan that actually work, तो इस book को अनध परशाद ने लिखा है, किनके द्वार लिखा गया, अनध परशाद, यह एक ITN है, चलिए option में दो और books के नाम दिख रहे हैं, यानि my life, my mission और दूसरा option है, we are displaced, तो इन दोनों books के writer का नाम, आपको comment box में लिखना है जरूर लिखे, उससे चीज़ें आपको याद हो जाएगे, चलिए थोड़ी बहुत देख लिते हैं, a plan that actually work, उस तक के लेखक सिरी अनध परशाद हैं, जो जारखंट के रहने वाले हैं, तथा IIT दिली के ये gold midlist भी रह चुके हैं, friends, आज का चौथा परसन है, जारखंट क तिरंदाजी कोच, धर्मेंदर तिवारी को नीमन में से किस पुरसकार के लिए नामित किया गया है, ओप्सन है, friends, दुरोना चारी पुरसकार, ध्यांचंद पुरसकार, अर्जून अवार्ड और खेल रत्म, तो friends, मैं बता दूँ, इसका सही अंसर है, दुरोना चारी पु जो ओलंपी मतलब इस अवार्ड से समंदित है, तो उसमें सहे कि ओलंपियन तिरंदाज रीना कुमारी का नाम भी ध्यांचंद अवार्ड के लिए नामित किया गया, इसके अलावे बता दू, friends, दीपिका कुमारी, जो एक तिरंदाज है, हाली में इनका मैरेज हुआ है, अ को 2016 और हाकी की पुर्व अंतराश्टी खिलाडी सुम्राई टेट्टे 2017 को ध्यांचंद अवार्ड से सनवाजा जा चुका है, तो ये सब बातें आपको याद रखने है, मैं पिछले वीडियो में आठ वैसे ओलंपियन का नाम, खेल और कब उन्हें अवार्ड मिला, इसका चिकर किया हूँ, तो यदि आप हमारे पिछले दिनों का करंट अफेर नहीं देखें, तो समय निकाल के देखिए, क्योंकि करंट अफेर के अलावे भी आपको वहाँ पे बहुत सी चीजे को रिलेट करके बताई जाती है, तो आज क्या पांचवा प्रसने फ्रेंट्स, गा को बता दूँ, गाउच चले हम अभियान के थाथ, सीच्कों को अपने स्कूल छेतर में जाकर दस-दस बच्चों को दो-दो घंटे पढ़ाना है, इसके अलावे बता दूँ, वर्तमान में जो डिजिटल कंटेंट उपलब्द करवाया जा रहे हैं, ओ मातर जारकन के 24% पहुच पा रहे हैं, इसलिए जादा से जादा बच्चों तक यह असकूली सिच्छा पहुचे, इसलिए यह पहल की क्या किया गया है, गाउच चले अभियान, ठीक है, चलिए, अब कोई योजना का बात आगया फ्रेंट, तो मैं आपको बता दू, 2020 में जारकन संकवार के जलसमरीदी योजना, बिर्सा हरीत गराम योजना, जारकन मुख्य मंतरी श्रमीक योजना, यानि सहरी रोजगार मंजूरी, सहरी रोजगार मंजूरी फोर कामगार योजना, इसे भी मैं अपने पीछले वीडियो में डिटेल में बताऊं, तो आप देखे, क्योंकि हर योजना, तो ये वे परमुख्योजना हैं, जो जारकन में 2020 में चलाए गए हैं, ठीक है फ्रेंट्स, ये तो थे जारकन के करंट अफेर, अब हम हर दिन की तरह पांच राष्टियों में अंतराष्टी करंट अफेर देखेंगे, वैसे हालाइक्ट प्रस्न देखेंगे, जो ये इनफ है, क्योंकि अगर आप 5 करंट अफेर डेली पर रहें, तो आपको मन्त में 1500 करंट अफेर हो जा रहे हैं, और 1500 करंट अफेर बहुत होता है, और एक्जाम में ज्यादा तर 6 महीने से एक साल का करंट अफेर पूछा जाता है, तो मैं आपके लिए, कहते हैं ना, बहुत से ऐसे कंटेंट भी होते थे, जिनका कोई तुखी नहीं होता था, जैसे मैं मैं आज का ही एक्जामपल दूँ, तो आज का कुछ करंट अफेर यह बन सकता था कि कर्णल राजियस कुमार को रच्छा सक्तिवी सुईदाले का रजिस्टार बनाया गया, अस्टाम सु से हो रही जमीन के अब रजिस्टर ही होगी, और इसके लिए जहारकंड रस्टाम संसोदर निमावली 2020 तयार किया गया, आगे मैं यह भी बता सकता था कि सुरेंदर जहा राची केसेस भी बने, तो फ्रेंट्स मैं बताओं यह सब कोस्चन एक्जाम में नहीं पूछने वाल तो आज ही साम तक आपके लिए खास वीडियो होगा, क्योंकि भारत सरकार ने 59 एप्स को बैन कर दिया इंडिया में, तो इस हिसाब से मैं एक वीडियो बनाया हूँ, जिसमें से हाईलाइटिट कंपनी का नाम होगा, वे किस देश से बिलॉंग करते हैं, तथा उस कंपनी स समंदित क्या क्या information आपको जानना चाहिए, तो आप इस चैनल पे बने रहे हैं इसे देखने के लिए, इसके अलावे फ्रेंड्स, जे ऐसे सी सची वाले के PT के तयारी है तो section wise, यानि जिस तरह से section wise जरकन जी के समान विज्यान इस तरह से प्रस्न पूछे जाते हैं, तो आ क्यारी को थोड़ा और strong बनाई है, तो चली फ्रेंड्स देखते हैं, only five finds जो राष्टियों मंतराष्टी करंट अफेर के हैं, हाली में मध्य पर्देश सरकार ने COVID-19 को नियंतरित करने के लिए कील कोरोना योजना की सुरुवात किये, तो आपको याद रखना कील कोरोना य आगे में बता दू, मध्य पर्देश की राजधानी का है, तो भौपाल है, तथा वर्तमान में यहां के मुखे मंतरी कोन है, तो सीवराज सिंग चोहान है, तथा राजिपाल अनंदी बेन पटेल को इस राज़ का अतिरीक परभार दिया गया है, आगे बता दू, गुड़ अगला अगला current futures की हाली में कीरन डी जुदू ने एतोलिटो के लिए, एतीलिटो के लिए नाड़ा एप लाँच किया है, तो नाड़ा एप लाँच किया है, तो नाड़ा का फूल पोउम आप जाने लिए, नेशनल एंटी डौपिं एजेंसी, क्या होगा, नेशनल एंटी कहा है नहीं दिलनी में आगे बता दू कि राष्टिय चिकित्सक दिवस 2020 का थीम क्या है मैं राष्टिय चिकित्सक दिवस पिछले वीडियो में डिसकस कर चुका इस बार मैं आपके लिए थीम लाया हूँ तो इसका थीम एफरेंट्स लेसें दम मॉर्टैलिटी ऑफ कोविड 2019 तो थीम याद रखे यह एकजाम इंपॉर्टेंट है अब चलिए जुलाई महीने के हम कुछ इंपॉर्टेंट डेज देख लेते हैं हम खास इंपॉर्टेंट डेज ही देखेंगे क्योंकि जे एससी डीपली नहीं पूछता है हाइलाइट्ट नहीं पूछता है तो 11 जुलाई को फ्रेंट्स विस्व जनसेंख्या दिवस के रूप में मनाया जाता है और 12 जुलाई को विस्व मलाला दिवस के रूप में भी बनाया जाता है और 26 जुलाई को विस्व कारगिल दिवस और 28 जुलाई को विस्व हैपिटाइटिस डे भी मनाया जाता है अच्छ आगे हम देखते हैं हर दिन की भाती में वीडियो के अंत में आपसे एक वेरी वेरी इंपार्टेंट प्रस्न पूछता हूं जो जेसे सी एक्जाम के लिए तो इंपार्टेंट होता है आप एक्जाम होने दीजे और मैं आपको याद दिलाओंगा कि कोस्चन ऑफ दर डे से कि एंसर दिया है और यह काफी सराहनी बात है कि आपने इतने डिटेल से इसका एंसर किया है तो जो नए व्यूवर्स हैं मैं उन्हें बता दूँ कि जब भी आप वीडियो देखिए तो लास्ट में एक बार कमेंट को जरूर चिक किया किजिए क्योंकि बहुत से मित्र बहुत डिटेल में एंसर देते हैं और बहुत सी बाते हैं बहुत सी बाते तो मैं आपके कमेंट से सीखता हूँ तो friends इसका एंसर है option C चलिए इसे हम आप सबो के ही कमेंट से explain करेंगे इसके लावे मैंना living without honor the unbreakable you जैपाल सिंग गरोचक कहाने भी पूछा था चलिए इसे भी explanation मे देखेंगे उससे पहले मैं बता दूँ आज के question of the day का best explanation देने वाले हैं अपताव आलम, पहतरी, बहुत अच्छा दियें, रस्मी वत्स, नीलम वर्मा, राजु यादो तथा MD सामी ये वे लोग हैं जिन्होंने काफी detail में explanation दिया हैं आप सबो को extremely thank you क्योंकि आप से हमारा भी मनौबल बढ़ता है तथा viewers को कुछ जानकारी आपके थ्रू मिल जाता है तो चलिए देखते हैं आप एक viewers के ही detail देखते हैं तो यहाँ explanation है friends मुंडारी लोग कता हैं पूस्ता के लिखक जगदीज तरी गुनियात हैं इनकी अन्य रचनाएं बज रही बाउसरी, सो सो ब without honor के लेखक कोन है तो सीव, खेर और the unbreakable you के लेखक कोन है तो काजल एक्ट और जैपाल सिंग मुंडा, जैपाल सिंग एक रोचक कहानी के लेखक है बलबीर दद, तो चलिए हमें भी असानी हो जाती है, इसके लावे अपताब आलम जी ने भी इन सभी प्रस्णों का उत्त दिया और उसके लावे जो इन्होंने खास बताया है उन्हें मैं आपसे डिसकस कर देता हूँ, इन्होंने कुछ अन्य पुस्तकों के भी लेखक के नाम बताएं, हलांग, हालपुंग, लोको, बोद्रा लिखाएं, डाह, नाटक, सुकुमार जी के द्वार लिखा गया, तथा संजहा, वटी, दिनेस परसात के द्वार लिखा गया, तो देखिए, आपके सामने एक्जामपल है कि आपको कितने इन्फॉर्मेशन, डिस्क्रिप्शन बॉक जत्रा, गुमला, धनबाद और कोडर्मा, तो पालकोट अभिहारने का एंसर तो आपको करना ही करना है, उसके साथ ये जो चार जीले हैं, ये चार जीले में कौन-कौन अभिहारने हैं, सिर्फ आपको चार ही लिखने हैं, इन चारो जीले में जो अभिहारने हैं, उन्हें और ये चारो जिले में जो अभ्याराने फ्रेंट्स वो important हो जाते हैं। तो फ्रेंट्स यह तो था आज का राष्टी, अंतराष्टी current affairs, साथ ही जारखंट के महत्मुन current affairs। फ्रेंट्स यदि आपको हमारा यह पहल यह हमारा यह वीडियो अच्छा लगता है, तो आप इसे जरूर लाइक करें, लाइक बटन पर जरूर क्लिक करें, तथा इस वीडियो को आप अपने मित्रों के साथ जरूर सेयर करें। फ्रेंट्स मैं बता दूँ, हमारी टीम पूरी दीन खर्च करके, एक पूरा दीन हमें लगता है यह वीडियो आपके लिए तयार करने में, तो आप हमारी लिए यह किजिए कि अपना सिर्फ एक मिनट निका लिए, और इस लिंक को आपके WhatsApp में जीतने WhatsApp ग्रूप हैं, कारी अच्छ से नहीं हो पा रही है, तो आप बेही चक इन्हें उन मित्रों के साथ जरूर सेयर करें, क्योंकि जितना नंबर आप ज्यादा व्यूज होगा, फ्रेंट्स हमें मोटिवेशन मिलेगा, और हम तक हम आपके लिए बेहतरीन से बेहतरीन अस्टडी में प्रवाइ को डाउनलोड कर सकते हैं, इसके अलावे हमारे टेलिग्राम चैनल पे क्वीज भी हो रही है, लगतार हो रही है, तो क्वीज का भी हिस्सा बनी है, चलिए, आपका मैं दो मिनिट और लेता हूँ और आपके लिए कुछ एक्जाम स्ट्रेटेजी या जेससी की त्यारी से सम गए या सपल रहें, तो अगले साल फिर से मौका मिल जाएगा, जेससी के कई एक्जाम ऐसे हैं प्रिंट्स, जहां यदि आपने एक बार मौका गवा दिया, तो साइध फिर आपको मौका ना ही मिले, चलिए इस संदर्व में हम आपको एक एक्जामपल दे देता हूँ, कि म इसमें मान लेते एज था 25, 25 मान लेते एज लिमीट था, यदि आप 24 वर्स के थे पिछले बार और आपका सेलेक्शन नहीं हुआ, तो जेससी हर साल दरोगा का वेकंसी नहीं लाने वाला है, तो यदि आप पिछले साल 24 साल के एज में इस वेकंसी से चूग गए हैं, मिन्स अब आप जेसस जारखंट के तो दरोगा बनने से रहें, क्योंकि जब ये बाह लियागी, तब आपका इस 30 पार हो जाएगा, या कुछ भी पार हो जाएगा, तो इन सब चीजों को आपको ध्यान रखना है, यानि आपको अभी वर्तमान में जो इस्ती थी थे, उसी में जम कर्सक्राइब कर्स्टाइ संद दीक अभी जाएगा, तो ऑफ़ोंकि प्रीजों को आपके जाय हीन जाय भारत, और चारहतशने को ओनस जाय हूच जाय एबारत, जाय भारत तेक्राइब!!!